जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर हम आपके समक्ष हाजिर हैं अपनी जीके की एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं संविधान के बारे में। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। SANVIDHANSABHA के गठन का विचार सर्वप्रथम किसने और कब रखा था? दोस्तों, वामपंथी नेता एम एन रॉय ने 1934 में SANVIDHANSABHA के गठन का विचार रखा था। भारतीय संविधान SANVIDHANSABHA द्वारा कब अंगीकृत किया गया? दोस्तों, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान अंगीकृत किया गया। संविधान की निर्माण प्रक्रिया में किसे संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था? दोस्तों, श्री बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था। भारत की SANVIDHANSABHA की पहली बैठक में किसे अस्थायी सभापति चुना गया था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी सभापति चुना गया था। 11 दिसंबर 1946 को भारत की SANVIDHANSABHA में किसे अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? दोस्तों, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। उन्नीस सौ उनचास पचास में किसे SANVIDHANSABHA का मुख्य प्रारूपकार नियुक्त किया गया था? दोस्तों, श्री एस एन मुखर्जी को SANVIDHANSABHA का मुख्य प्रारूपकार नियुक्त किया गया था। संविधान के बनने में कुल कितने दिन लगे थे? दोस्तों, संविधान बनने में 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन लगे थे। संविधान के भाग 1 में भारत को क्या कहा गया है? दोस्तों, संविधान के भाग 1 में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। SANVIDHANSABHA की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को SANVIDHANSABHA की पहली बैठक हुई थी। भारत के संविधान का कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान कहलाता है? दोस्तों, 42वां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 मिनी संविधान संशोधन कहलाता है। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंप सकता है? दोस्तों, उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र सौंप सकता है। लिखित संविधान की अवधारणा सर्वप्रथम किस देश ने पेश की थी? फ्रांस ने सर्वप्रथम लिखित संविधान की अवधारणा पेश की थी।
हिंदी संस्करण के संविधान के पृष्ठों को सजाने का कार्य किसने किया था? दोस्तों, कलाकार नंदलाल बोस जी ने हिंदी संस्करण के संविधान के पृष्ठों को सजाने का कार्य किया था। SANVIDHANSABHA द्वारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को कब स्वीकृति दी गई थी? दोस्तों, 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को SANVIDHANSABHA द्वारा स्वीकृति दी गई थी। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? दोस्तों, मूलभूत अधिकार यूएसए से लिए गए हैं। भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? दोस्तों, नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की अवधारणा किस देश से ली गई है? दोस्तों, यूएसए से न्यायिक पुनरावलोकन की अवधारणा ली गई है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसे भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा था? दोस्तों, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचार का अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा था। हमारा अगला प्रश्न है, भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है और इसकी शुरुआत कब से हुई थी? दोस्तों, 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 2015 से हुई थी। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? दोस्तों, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। SANVIDHANSABHA द्वारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को कब स्वीकृति दी गई थी? दोस्तों, चौबीस जनवरी चौबीस जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को SANVIDHANSABHA द्वारा स्वीकृति दी गई थी। किस संविधान संशोधन के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। संसद के दो सत्रों के बीच की अवधि कितने माह से अधिक नहीं होना चाहिए? दोस्तों, छह माह से अधिक। राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को पद की शपथ दिलाते हैं।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश दिया गया है? अनुच्छेद 40 में। भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। SANVIDHANSABHA द्वारा राष्ट्रीय गान जनगण मन को कब स्वीकृति दी गई थी? 24 जनवरी 1950 को। छुआछूत का अंत संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? अनुच्छेद 17 द्वारा। SANVIDHANSABHA की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 के समय SANVIDHANSABHA में कितनी महिलाएँ मौजूद थीं? दोस्तों, उस समय 9 महिलाएँ मौजूद थीं। संविधान को हाथ से किसने लिखा था? श्री प्रेम बिहारी नारायण राय जा, राय जादा जी ने। SANVIDHANSABHA में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन पहली बार कहाँ से हुआ था? बंगाल प्रांत से पहली बार आपका निर्वाचन हुआ था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का पुनः निर्वाचन कहाँ से किया गया था? भारत और पाकिस्तान के विभाजन के कारण उनका पुनः निर्वाचन बंबई से किया गया था। SANVIDHANSABHA की मूल प्रति को कहाँ रखा गया है? SANVIDHANSABHA की मूल प्रतियों को हीलियम में संरक्षित करके रखा गया है। SANVIDHANSABHA के सातवें अधिवेशन में किसे श्रद्धांजलि दी गई थी? दोस्तों, महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि दी गई थी सातवें अधिवेशन में। भारतीय SANVIDHANSABHA के लिए चुनाव कब हुए थे? जुलाई 1946 में। भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे? 299 सदस्य थे। संविधान के निर्माण के समय मूल संविधान में कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां थीं? दोस्तों, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थीं। केंद्रीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति केंद्रीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख होता है। भारत के मूल संविधान में मूलतः कितनी अनुसूचियां थीं? भारत के मूल संविधान में मूलतः 8 अनुसूचियां थीं। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? वर्तमान समय में भारतीय संविधान में 12 अनुसूचियां हैं। संयुक्त उच्च न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? संसद के द्वारा।
राष्ट्रीय गान किनके द्वारा लिखा गया है? राष्ट्रीय कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। राष्ट्रगीत किसके द्वारा लिखा गया है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा। लोकसभा और राज्यसभा के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होना चाहिए? छह महीनों का अंतर। संसद में धन विधेयक को प्रस्तुत करने के पूर्व किसकी अनुमति आवश्यक है? भारत के राष्ट्रपति की। किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है? अनुच्छेद 21 आ के तहत। संविधान संशोधन प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन प्रक्रिया ली गई है। अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र को सौंपने का लक्षण लिया गया है कनाडा से। भारतीय नागरिकों के मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? छह मूल अधिकार हैं। किस उच्च न्यायालय में सर्वाधिक संख्या में न्यायाधीश कार्यरत हैं? इलाहाबाद उच्च न्यायालय में। महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद इकसठ में। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर देश में वित्तीय आपात की घोषणा की जा सकती है? अनुच्छेद 360 के आधार पर। देश के एकमात्र निर्विरोध राष्ट्रपति कौन चुने गए? नीलम संजीव रेड्डी। मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन द्वारा की गई? इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा। SANVIDHANSABHA के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को। भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किस भाग को कहा जाता है? भारतीय संविधान के भाग तीन को। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश को किस अनुच्छेद के तहत विशेष राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा प्राप्त था? अनुच्छेद 370 के तहत। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस अधिकार को भारतीय संविधान की आत्मा कहा है? अनुच्छेद 32 को। प्राकलन समिति में लोकसभा के कितने सदस्य होते हैं? दोस्तों, प्राकलन समिति में कुल 30 ही सदस्य होते हैं जो लोकसभा के सदस्य होते हैं। भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे? भारतीय संविधान लिखने वाली सभा, दोस्तों SANVIDHANSABHA के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी, जिनमें दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि, चार चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि एवं तिरानबे देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे। झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी जी थे।
ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत किस अधिनियम द्वारा किया गया? अठारह सौ सत्तावन का भारत शासन अधिनियम द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत किया गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।